अब जरा समझिएगा, next electric field. Electric field एक स्केलर क्वांटिटी है या वेक्टर क्वांटिटी है? Electric field is a vector quantity और स्केलर क्वांटिटी। Electric field एक वेक्टर क्वांटिटी है जिसकी डायरेक्शन प्लस से दूर माइनस की ओर होती है। ठीक है, जरा देखिए, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है। अगर कोई सरफेस इसके अंदर रखेंगे, अभी हम रखे थे थोड़ी देर बाद, किसी सरफेस को इसके अंदर हम रखें ऐसे, ये ए, ए एरिया वाला है, तो इससे one two three four five lines pass हो रही हैं। तो जो नंबर ऑफ लाइंस पास होती हैं किसी सरफेस से, उसको हम कहते हैं Electric Flux. क्या कहते हैं? Electric flux. और electric flux is a counting of electric lines. Electric flux क्या होता है? इलेक्ट्रिक लाइंस की संख्या होती है, इसीलिए ये एक ऐसी क्वांटिटी होती है, स्केलर क्वांटिटी होती है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो हो गया डायरेक्शन जिसमें होती है, Electric Flux क्या हो गया? Number of electric lines passing through any surface. किसी सरफेस से कितनी इलेक्ट्रिक लाइंस पास हो रही हैं उसको हम कहते हैं Electric Flux. तो Electric Flux कैसी क्वांटिटी है? वेक्टर क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी है? ये एक स्केलर क्वांटिटी है। अब जरा समझिएगा ये किस चीज से लिंक कर रही है। देखो, ये इलेक्ट्रिक फील्ड था और ये सरफेस है, ये सरफेस है, इसको ऐसे रखा है, इसमें ये चीज आपको हम दिखा रहे हैं, ये सरफेस रखा हुआ है, ये इसका इतना एरिया है, इससे इलेक्ट्रिक लाइंस गुजर रही हैं। अब सोच रहे होंगे असली में लाइंस गुजर जाती इससे तो क्या होता, तब तो हम ऐसे ऐसे कर जाते, वो तो मैं फर्जी बता रहा हूं। अब मैं इस अपने हाथ को ऐसे घुमाया, हमने ऐसे घुमाया, यानी अभी तो ये ऐसे रखा हुआ था, अब ये थीटा एंगल से घूम गया। क्या इलेक्ट्रिक लाइंस कुछ कम ज्यादा हुई? कम हो गए ना, एरिया तो चेंज नहीं हुआ, एरिया तो चेंज नहीं हुआ, लेकिन डायरेक्शन चेंज हो गई। यानी इलेक्ट्रिक लाइंस इस सरफेस के साथ जो एंगल बनता है उस पर डिपेंड करता है। दूसरी बात, यानी थीटा पर डिपेंड कर रहा है। दूसरी बात, हमने ये सरफेस रखा इसमें और इस सरफेस से 50 इलेक्ट्रिक लाइंस गुजर रही थी। हमने ये सरफेस रखा इसमें, इसमें 1000 इलेक्ट्रिक लाइंस गुजर रही थी। लाइंस उतनी है, इससे ज्यादा गुजर रही हैं, इससे कम गुजर रही हैं। क्यों भाई?
इससे 50 लाइंस गुजर रही हैं, इससे 500 लाइंस गुजर रही हैं, 1000 लाइंस गुजर रही हैं। क्या चेंज हो गया? इसका एरिया चेंज हो गया। यानी अगर एरिया इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर कम ज्यादा कर दोगे तो इलेक्ट्रिक लाइंस उससे गुजरेंगी तो चेंज हो जाएगा। यानी electric Flux किस पर डिपेंड करता है? एरिया पे डिपेंड करता है। ठीक है, तो, तो electric Flux का फार्मूला क्या बताया गया कि किसी, देखिए दो प्रकार की डेफिनेशन होंगी, एक फिजिकल डेफिनेशन, एक मैथमेटिकल डेफिनेशन। फिजिकल डेफिनेशन क्या होगी कि किसी सरफेस से गुजरने वाली number of electric lines that is called electric flux. जैसे आपके यहां झाड़ू लगाई जाती है, एक तो होती है तार वाली झाड़ू होती है, एक फूल झाड़ू होती है, दो झाड़ू होती है ना। आप किसी का मुंह खोला है और उसके मुंह में झाड़ू घुसेड़ दो तो, और घुसेड़ के बाहर भीतर करो या तो उसका मुंह ऐसे ऐसे करो, उसमें झाड़ू ऐसे ऐसे करो, क्या चेंज होगा? जब मुंह में झाड़ू घुसेड़ोगे तो जो उसकी सींकें होंगी वो ज्यादा घुसेंगी, बाहर निकालोगे कम हो जाएंगी, अंदर डालोगे ज्यादा हो जाएंगी। क्या चेंज हो रहा है? नंबर ऑफ झाड़ू फ्लक्स नहीं, मतलब <laughs> कह सकते हैं। तो, तो इलेक्ट्रिक लाइंस कम ज्यादा होना यानी फ्लक्स का चेंज होना। ठीक है, ये मतलब एग्जाम्पल दे रहा हूं, किसी झाड़ू घुसेड़ मत देना, <laughs> किसी घुसेड़ दिया बोले क्या कोई एक्सपेरिमेंट करा था, सर ने कहा था, बोले मेरा एग्जाम्पल लिया था क्या, तो मैं तो ऐसे ही एग्जाम्पल दे रहा हूं, अलग की बात है, ये लिखिएगा नहीं एग्जाम्पल। तो देखिए electric Flux होता क्या है, किसी सरफेस को जरा समझिएगा, किसी सरफेस को, ये एक सरफेस है, इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा गया, ये इलेक्ट्रिक लाइंस इससे गुजर रही हैं, ये इलेक्ट्रिक लाइंस गुजर रही हैं, ठीक है, ये इलेक्ट्रिक लाइंस हैं, और इस सरफेस का पूरा एरिया ए है, और इस सरफेस के साथ electric Flux कितना पास हो रहा है ये निकालना है। तो इसमें हम करते क्या तरीका देखिए, इसका एक छोटा सा एरिया एलिमेंट लेते हैं, एरिया एलिमेंट, उसकी एक डायरेक्शन होगी, डायरेक्शन क्या होती है सरफेस के नॉर्मली। तो ये इसका एरिया एलिमेंट है डीए, और ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, और ये इसके बीच एंगल थीटा है। तो जब इस छोटे से एरिया एलिमेंट से गुजरने वाले electric Flux की वैल्यू निकालोगे, electric flux <clears throat> passing through the small area element, small area element या सरफेस एलिमेंट, कुछ भी कर सकते हैं, एलिमेंट। इसको हम देखिए electric Flux को फाई से लिखा जाता है, क्योंकि अभी मैग्नेटिक फील्ड भी पढ़ाया जाएगा तो यहां पर फाई ई लिख देंगे, और चूंकि आप स्मॉल वर्ड यूज कर रहे हो तो डी फाई यूज कर देंगे। फॉर्मूला होता है ई डॉट डी ए। इस छोटे से सरफेस से गुजरने वाला electric Flux निकल आया, यह फार्मूला होता है। अब पूरे सरफेस से निकालना है आपको, तो इस सब का सब सम कर दीजिएगा, तो electric flux through the entire surface, अगर पूरे सरफेस से निकालें तो इसको हम लिख देंगे फाई ई और इसको हम इंटीग्रेट कर देंगे डी फाई ई को, और यहां पर ए लिख देंगे। क्यों लिखेंगे अभी हम समझा रहे हैं। तो ये फार्मूला हो गया phi E is equal to integrate, इसको सरफेस इंटीग्रल कहते हैं। डी फाई की वैल्यू होगी E dot D A, E dot D A को E D A cos theta लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा E D A cos theta. तो ई बाहर कर दो, कॉस थीटा बाहर कर दो, और ये होगा surface integral of D A. Surface integral का मतलब टोटल इंटीग्रेशन, टोटल इंटीग्रल मतलब total sum of the area, और total sum of the area कितना दिया है ए, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी ई ए कॉस थीटा। तो ये फ्लक्स का फार्मूला होगा phi is equal to E A cos theta. समझ आई बात? नोट करिए जरा इसको, फिर मैं इस इंटीग्रल वर्ड को समझाता हूं। <clears throat> ये इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन दिखा देना ऐसे, बता दीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। <clears throat> सबने कर लिया? हाँ, नोट कर लीजिए। अब जरा इस इंटीग्रल का पहले मतलब समझ लीजिए। अभी आपने इंटीग्रल पढ़ा नहीं होगा। अच्छा, मैथमेटिक्स वाले बहुत चौड़े हो जाते हैं, क्या जिन्होंने मैथ ली बोला हाँ हाँ हमको मालूम है। अभी आपने इंटीग्रल पढ़ा कहाँ है? आपने उतनी पढ़ा जितना बायो वालों ने पढ़ा है, इसलिए थोड़ा इंटीग्रल समझ लीजिएगा। किसी ने पढ़ा है इंटीग्रल अभी? तो ये जो हमने ए लिखा है ना, इसका पहले मतलब समझ लीजिएगा जरा, सावधान। जैसे अब मैं समझाने के लिए एक हेडिंग ही लिख देता हूं, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन। एक हेडिंग ही हो जाएगी, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन बताने जा रहे हैं।
डिस्ट्रीब्यूशन। चलिए एक, एक तरीके से पिछली हेडिंग है ये, जिसको हमने नहीं पढ़ाया था, जानबूझ के नहीं पढ़ाया था, कोई जरूरत नहीं थी, लेकिन अब चूंकि इंटीग्रल समझाना है इसलिए हम इसको समझा रहे हैं। जरा समझिएगा, आपके पास एक इनफाइनाइट लेंथ का वायर है, इनफाइनाइट लेंथ का वायर है, इनफाइनाइट लेंथ, ठीक है। आपने इसको चार्ज दिया, कंडक्टिंग वायर है ये, आपने इसको चार्ज दिया, कैसे दिया वो एक अलग बात है। हमने एक, एक, एक प्लास्टिक का कुछ था, ऐसे रगड़ा हमने, कांच का रगड़ा, और ऐसे छुआते गए इसको और इसको चार्ज देते गए। ये चार्ज पूरे वायर में फैल जाएगा, नहीं फैल जाएगा। अब हमने आपसे कहा बताओ हमने इसको कितना चार्ज दिया, तो आप क्या करोगे, आप क्या करोगे, इसको पूरे वायर में सीढ़ी लगा के चढ़ जाओगे, पूरे वायर में नापोगे एम्पियर इतने, इतने कुलाम, इतने कुलाम, और जोड़ के हमको बताओगे आकर के, कैसे निकालोगे? <clears throat> तो नहीं निकाल सकते आप। तो क्या करेंगे आप, आप एक छोटी सी लेंथ आप लेंगे डीएल, और आप कहेंगे छोटी सी लेंथ में हमने चार्ज दिया है डीक्यू, तो ये डीक्यू हो जाएगा very small charge, very small length. और टोटल लेंथ के लिए हम क्या करेंगे, इसको इंटीग्रेट कर देंगे, तो टोटल चार्ज मिल जाएगा हमको। समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? इंटीग्रल मतलब सिग्मा होता है। अब आपने इसका इंटीग्रल लेंथ के ऐलान किया है, तो यहां पर लिख देंगे एल, इसको कहते हैं लाइन इंटीग्रल। इस इंटीग्रल का नाम क्या है, लाइन इंटीग्रल। फार्मूला जो लगेगा इंटीग्रेशन का वही लगेगा जो आप पढ़ेंगे मैथमेटिक्स में, केवल लिखने का फिजिक्स में तरीका अलग अलग है, ठीक है। ऐसे अदा होती है, अदाएं अलग अलग हैं, तो ये, ये चार्ज की अदा है। तो पहली बात समझ में आ गई, लाइन इंटीग्रल क्या होता है। हाँ हाँ बोलते रहिए। जैसे कोई कहानी नहीं सुनाता, एक राजा था, हूं, उसके चार रानी आता है, हूं, उसके पांच लड़के थे, हूं। अब हूं नहीं कहेंगे तो कहानी वाला सो जाता है, इसलिए यस। अब इतना भी हूं नहीं कि वो कहानी पूरी, सेंटेंस पूरा नहीं हूं हूं हूं, ऐसा भी नहीं होता। अब जरा समझिएगा, अब हमने क्या किया, एक इनफाइनाइट एरिया का सरफेस लिया, <clears throat> infinite area का हमने इसको चार्ज दिया, चार्ज इसके टोटल एरिया में फैल गया। हमने कहा अर्णव साहब कितना चार्ज इसका हुआ, उन्होंने इसका एक छोटा सा एरिया एलिमेंट लिया और उन्होंने कहा यहां पर चार्ज डीक्यू है, तो इसका नाम डीक्यू कर दिया और बाद में इनको इसको इंटीग्रेट कर दिया, टोटल चार्ज मिल गया। क्योंकि टोटल एरिया का चार्ज मिला, इसी को इन्होंने यहां ए लिख दिया, ये एरिया इंटीग्रल कहलाता है या सरफेस इंटीग्रल कहलाता है। एरिया अच्छा नहीं लग रहा है, सरफेस इंटीग्रल कहलाता है, बस लिखने का तरीका अलग है, बस समझ में आ गया। तीसरा केस, आपको हमने एक सॉलिड दिया और उसका वॉल्यूम बहुत इनफाइनाइट था और हमने उसको चार्ज किया। हमने आपसे कहा भाई इसकी, इसका बताइए कि चार्ज कितना है। आपने छोटा सा वॉल्यूम लिया और वॉल्यूम का चार्ज निकाला डी क्यू, उसको इंटीग्रेट कर दिया, यहां वी लिख दिया, टोटल चार्ज मिल गया। इसको आप कहेंगे वॉल्यूम इंटीग्रल, वॉल्यूम इंटीग्रल। चौथी बात एक और है कि अगर ये चार्ज किसी सरफेस के अंदर क्लोज है, बंद है, तो यहां पर हम एक गोल बना देंगे डी क्यू, इसको कहेंगे क्लोज इंटीग्रल। तो ये चार प्रकार के इंटीग्रल हैं जिनका इस्तेमाल फिजिक्स में कहीं-कहीं किया जाता है। तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, इसको चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन लिख करके ये नोट कर लीजिए और आपकी जानकारी के लिए भी हो जाएगा और एक हेडिंग भी हो जाएगी, नोट करिए इसको। <clears throat> अभी देखिए, इसके पहले वाले में हमने एक प्लेन शीट को चार्ज दिया था, फ्लक्स निकाला था और फ्लक्स में हमने यहां ए लिखा था, तो वो सरफेस इंटीग्रल था, मतलब टोटल एरिया से पास होने वाला हमने फ्लक्स निकाला है। हो गया। अच्छा, अब जरा देखिए, अब गॉस के नजदीक हम पहुंच गए हैं। अभी उनके अलग-अलग सिपह सालारों को हम चित करते हुए जा रहे हैं। होता नहीं जब किसी वो जो डॉन होता है उस तक पहुंचने के लिए उसके बाहर बैठे होते हैं ना सब, उनको मारते हुए जा रहे हैं। अब गॉस साहब के पास पहुंचने वाले, थोड़ा सा और अंतर। अब जरा देखिएगा, अभी मैं बात Electric Flux की कर रहा था, हमने फॉर्मूला बताया E D A cos theta. अब जरा देखिए, यहां पर एक चार्ज है <clears throat> और इसके चारों ओर इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसके चारों ओर इलेक्ट्रिक फील्ड है और एक सरफेस जिस जो कि उटपटांग टाइप का था उससे ये फ्लक्स गुजर रहा है। ज्यादा और क्लोज कर दो, कोई दिक्कत नहीं, बंद कर दीजिएगा। तो अब लफड़ा क्या यहां पर है, हम कहेंगे इस ऐसे भी चार्ज निकल रहा है चारों तरफ, चलिए इधर चारों तरफ कर देते, ठीक है। हमने कहा बताओ कितना फ्लक्स पास हो रहा है, इलेक्ट्रिक लाइंस गुजर रही नहीं गुजर रही हैं, इलेक्ट्रिक लाइंस गुजर रही ना। हमने कहा इसे कितना फ्लक्स पास हो रहा बताओ, जरा समझिएगा। अगर मैं इस जगह की बात करूं तो यहां पर ये एरिया एलिमेंट, ये इलेक्ट्रिक फील्ड, ये एंगल थीटा वन। इस जगह की बात करूं तो ये area element D A two, ये इलेक्ट्रिक फील्ड, ये थीटा टू। क्या देख रहे हैं आप, हर जगह थीटा चेंज हो रहा है या कांस्टेंट है?
हर, अब हम फ्लक्स निकालें कैसे? चलिए एरिया तो हम सेम कर देंगे, D A D A D A D A. क्या आप थीटा चेंज, चेंज हो रहा कैसे कैलकुलेट करेंगे आप? तो आप या तो हर जगह आप थीटा मेजर करिए और टोटल फ्लक्स निकाल के ऐड कर दीजिए, एक तो ये तरीका होता है। क्या हर जगह थीटा मेजर हो सकता है? आपने एक हजार जगह मेजर किया, अब मान लिया उसमें तो एक हजार एक जगह चेंज हो रहा है, तो आप ये कैलकुलेट नहीं कर सकते। कर सकते हैं? हम तो कर सकते हैं, इसलिए नहीं कि एक सॉलिड एंगल का कॉन्सेप्ट लेके हम कर सकते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली थीटा मेजर करना संभव नहीं है, नहीं है ना। तो यहां पर हम थीटा क्या करेंगे जरा समझिएगा। जो इलेक्ट्रिक लाइंस होंगी ना उनको बंद करना है, इलेक्ट्रिक लाइंस को बंद करना है, तो उससे इलेक्ट्रिक लाइंस गुजरेंगी। हम एक ऐसा सरफेस लेंगे जिसमें या तो थीटा चेंज ना हो रहा हो, हर जगह सेम हो, काम चल जाएगा, या उस सरफेस के चार पांच टुकड़े कर दें और उन चार पांच टुकड़ों में से electric lines, sorry electric area, क्या बोल रहा हूं, <clears throat> चार पांच टुकड़े कर दें उस सरफेस के, और ऐसे टुकड़े कर दें कि थीटा वहां हर एक टुकड़े के लिए कांस्टेंट हो। जैसे जरा समझिएगा, हम कहना कुछ और चाहते हैं, Gauss Theorem तक पहुंचना चाहते हैं, इसलिए उसी को समझाने के लिए ये ड्रामा बता रहे हैं। देखो ध्यान से, जैसे ये चार्ज यहां रखा हुआ है, अगर यहां से इलेक्ट्रिक लाइंस गुजरी हैं, ऐसे मैं चार पांच लाइंस लेता हूं, ये इलेक्ट्रिक लाइंस गुजरी, अगर मैं इसको एक स्फेयर से बंद कर दूं, एक स्फेयर ले लूं और ऐसे बंद कर दूं, तो बताइए हर जगह जो एरिया एलिमेंट होगा वो नॉर्मली आउटवर्ड होगा और इलेक्ट्रिक फील्ड भी नॉर्मली आउटवर्ड है, तो क्या हर जगह थीटा जीरो है कि नहीं है? <clears throat> हर जगह थीटा जीरो आ रहा है। दूसरा एग्जाम्पल, हमारे कमरे में इलेक्ट्रिक लाइंस ऐसे पास हो रही हैं, ऐसे माले गुजर रही हैं, ये इधर से जाती है इधर जाती है। हमने कमरे के चार सरफेस कर दिए, चार है कि छह सरफेस, छह सरफेस कर दिए। अब ये इलेक्ट्रिक लाइंस हैं, ये वाली जो दीवार है वो उसका एरिया एलिमेंट बाहर की तरफ, इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर की तरफ, थीटा जीरो हो गया। ये वाली जो दीवार है उसका एरिया एलिमेंट बाहर की तरफ, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर की तरफ, थीटा 180 हो गया। ये वाली दीवार है उसका एरिया छत है, उसका एरिया बाहर की तरफ, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर, थीटा 90 हो गया।
सामने की दीवार है, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर, एरिया वेक्टर इधर। अच्छा, सोच रहे होंगे भाई नाक में गुजर जाकर के, नाक आपकी दूर है, चिंता मत करिएगा, वैसे भी मास्क लगाए होगे। ऐसे एरिया वेक्टर इधर, थीटा 90 हो गया, नीचे वाली जो फर्श है थीटा इधर 90 हो गया। तो हमने क्या किया, अपने कमरे के द्वारा इस इलेक्ट्रिक फील्ड को बंद किया। कमरे के छह सरफेस थे और छह सरफेस में छह जगह थीटा चेंज हुआ, निकाल लिया हमने। तो या तो हम इस इलेक्ट्रिक फील्ड को ऐसे बंद करेंगे जिसमें थीटा हर जगह कांस्टेंट रहे, या ऐसे बंद करेंगे जिसमें कि कुछ जगह कांस्टेंट रहे। पांच जगह चेंज हो रहा, पांच जगह निकाल लेंगे, दो जगह चेंज हो रहा, दो जगह निकाल लेंगे, हर जगह चेंज होगा तो नहीं निकाल पाएंगे। समझ में आई बात? ये कॉन्सेप्ट समझ में आया? ठीक है। <clears throat> अब बात करने जा रहे हैं Electric Flux की, सॉरी फिर वही बात, बाबा वही फ्लक्स से निकल रहा है। Gauss Theorem, Gauss Theorem बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम। मतलब इलेक्ट्रोस्टैटिक का जो ऐसे शादी में दूल्हा नहीं होता, हीरो होता है। हम भी जब शादी हुई थी तभी दूल्हा, तब हम भी हीरो बने थे एक दिन के लिए, वही हीरो ये भी होता है। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का हीरो Gauss Theorem. गॉस साहब ने कहा कि अगर किसी सरफेस के अंदर कोई चार्ज बंद कर दिया जाए तो उस सरफेस से इलेक्ट्रिक लाइंस गुजरेंगी। आपने Electric Flux गुजरते हुए कहीं देखा है? पिक्चरों में देखा होगा। एक फिल्म आई थी इंटरटेनमेंट, देखी होगी सबने, देखी होगी, कई बार देखी है, देखी है ना। उसमें एक कुत्ता होता है, कुत्ता बड़ा इंटेलिजेंट होता है हमारी तरह, तो वो उसको मारने के लिए वो जब फ्रिज में करंट पास कराते हैं तो वो कैसे स्विच ऑफ करके अपना फ्रिज से सामान निकाल लाता है, और वो जब आते हैं तो वो ऑन कर देता है। तो जब छूते हैं तो वो इलेक्ट्रिक लाइंस गुजरती हैं, तो उसमें फिल्म में दिखाया जाता है, वही Electric Flux है। <clears throat> ठीक है। तो देखिए गॉस साहब ने कहा कि अगर किसी सरफेस के अंदर कोई चार्ज रख दिया जाए, हम अपने कन्वीनियंट की वजह से प्लस क्यू लेते हैं, समझ लीजिएगा, तो उस सरफेस के से हर तरफ Electric Flux पास होगा। अब सरफेस कैसा बनाए, तो हमने कहा सरफेस ऊटपटांग ना बनाइए, ठीक है, दुनिया ऊटपटांगा, आप सरफेस ऐसा बनाइए जिसमें थीटा यूनिफॉर्म हो। ये एनसीईआरटी मानती है। बड़े क्लासेस में जाएंगे तो सरफेस ऊटपटांगी बनाना पड़ेगा। तो हम कैसे इस, ये चार्ज यहां रखा हुआ है, हमने आर डिस्टेंस पे इसको बंद कर दिया, क्या बना दिया हमने, बोले आपने ऐसे ऐसे हाथ किया, बनाया क्या, एक स्फीयर बना दिया। तो हमने क्या किया, इस चार्ज को के इलेक्ट्रिक फील्ड को क्लोज करता हुआ एक स्फीयर बनाया। क्या बना हुआ था कि अपने, हमने अपने आप बनाया?
हम इसको दूर भी जाके क्लोज कर सकते थे और दूर जाके क्लोज कर सकते थे, ये मेरी मर्जी, ठीक है। तो इसको कहते हैं गॉसियन सरफेस। क्या कहते हैं? Gaussian surface. थोड़ा इंटरेस्ट रखिएगा, क्योंकि हमने क्या कहा कि हमें भूख अपने आप लगती है, भूखास कहते हैं उसको हिंदी में, प्यास अपने आप लगती है, सोना अपने आप लगता है, डेली रूटीन जो हम करते हैं वो जाना ही पड़ता है, लेकिन पढ़ास अपने आप नहीं लगती। कभी ऐसा होता है कि आप पार्टी से आए, रात में बारह बज गया, सो रहे हैं, एकदम से मैथमेटिक्स वाला चेंबर जागा, अरे दादा हाँ मम्मी बुकलाओ, ऐसा कभी नहीं हुआ ना? हुआ कभी? <laughs> पेरेंट्स को भी तो नहीं होता है। पेरेंट्स जब स्कूल में आएंगे, हम लोग तो गांव एरिया में पढ़ाते हैं, तो पेरेंट्स जब आते हैं तो कहें मतलब हम देखिए बहुत मेहनत की, ये नहीं पढ़ रहा है, अपना मेहनत किए कंडक्टरी कर रहे हैं बस में, लड़का मेहनत नहीं कर रहा है, हमका लड़का भी उतनी मेहनत कर रहा है। तो पढ़ास अपने आप नहीं लगती, उसके लिए हमको दिमाग में लगाना पड़ता है कि हमें क्यों पढ़ना चाहिए। जैसे मैं आपको पढ़ाता हूं, मुझे बेहतर तरीके से क्यों पढ़ाना चाहिए, क्योंकि अगर अर्णव किसी थर्ड पर्सन से बात करेंगे और कहेंगे एपी सर मतलब बे-, बहुत बे-, बेवकूफ टीचर है और पता नहीं कैसा टीचर है, वैभव सर ने पता नहीं क्या पढ़वा रहे हैं, पढ़ रहे हैं, क्या कर रहे हैं, लॉकडाउन चल रहा है। एक तो ये इंट्रोडक्शन होता है और एक इंट्रोडक्शन होता है कि भाई बढ़िया टीचर हैं। तो आपने अगर दस लोगों से मेरे बारे में बताया, वो अलग की बात है कि हम जानते नहीं हैं, आप बहुत दूर हैं, लेकिन आंख फड़कती रहती होगी ना हमारी, जब कोई बातचीत हमारे बारे में करते हैं, एपी सर एक थे, थे मतलब नहीं है मतलब, तो वो हमारा मैटर है कि हम क्यों अच्छा पढ़ाएं। इसलिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी थोड़ा। ये जो हम झाड़ू झाड़ू करते हैं, केवल ये है कि आप सो ना जाएं, अब दिख नहीं रहे हैं इसलिए आप सो भी सकते हैं। एक स्टूडेंट पढ़ती थी, अर्णव साहब आप जानते हैं, नाम नहीं लेते आएंगे। अब वो जब पढ़ती थी तो उसकी बहन जाके डिस्टर्ब करती थी। अब वो हमसे पढ़ रही है, ऐसे देख रही है उनको ऐसे। अब चूंकि लाइव क्लास में सामने हमको दिख रही तो हमको उधर कहाँ देख रही हो, कैमरा उधर करो, तो कैमरा देखा देखा सिस्टर बैठी उसकी बतिया रही है। तो फिर हम डांटते थे, हमका चुपचाप इधर ध्यान दो। तो जरा सुनिए <clears throat> ध्यान से, मैंने इस सरफेस को बंद कर दिया। अब जरा समझिएगा, तो इससे इलेक्ट्रिक लाइंस पास होंगी नहीं होंगी, चारों तरफ पास होंगी ना। तो गॉस साहब ने कहा if any charge is closed inside a surface, जिसका नाम क्या दिया गया, Gaussian surface, then electric flux passing through this, जिसका फॉर्मूला हमने क्या बताया, ई डॉट डी एस या डी ए, यही बताया हमने। और टोटल सरफेस क्लोज है तो इसका नाम दे दिया क्लोज इंटीग्रल। उन्होंने कहा यह किसके बराबर होगा, <clears throat> charge के बराबर होगा।
जितना चार्ज उतना ही फ्लक्स। लेकिन मीडियम की अपनी परमिबिलिटी होती है, मीडियम उस फ्लक्स को कम कर देगा। कितना कम कर देगा? मीडियम उसको one upon epsilon naught times कर देगा। तो गॉस साहब ने क्या कहा कि अगर कोई चार्ज किसी सरफेस के अंदर क्लोज है तो उससे गुजरने वाला जो Electric Flux होगा वो टोटल चार्ज का one upon epsilon naught times होता है। यूँ कहिए टोटल जितना चार्ज उतना फ्लक्स। लेकिन चूँकि मीडियम उसको कट शॉर्ट कर देता है इसलिए हमने वहाँ पर वन अपान एप्सिलॉन not कर दिया। समझ में आई बात? जरा स्टेटमेंट लिखिए, <clears throat> the total electric flux, Gauss theorem का स्टेटमेंट लिखिए, the total electric flux through any close surface. Close surface है इसलिए हमने क्लोज इंटीग्रल किया। एक वायर होता है तो line integral, plane surface surface integral, कोई solid volume integral, surface close close integral. तो लिखिए the total electric flux through any close surface is one upon epsilon naught times, one upon epsilon naught times the net charge enclosed by the closed surface, enclosed by the closed surface, <clears throat> enclosed by the closed surface. यानी phi E that is equal to close integral E dot dA is equal to Q upon epsilon naught. ये स्टेटमेंट हो गया, ठीक है। अब इसको प्रूफ करने जा रहे हैं। <clears throat> प्रूफ को ध्यान से समझ लीजिएगा, टफ नहीं है, सावधान। <clears throat> जब किसी सरफेस से इलेक्ट्रिक फील्ड गुजरता था तो Electric Flux निकालने का तरीका हमने क्या बताया? हमने कहा कि इसका एक छोटा सा एरिया एलिमेंट ले लो, ठीक है, इसका एक छोटा सा एरिया एलिमेंट ले लो, ये सेंटर इसका है। हमने जानबूझ करके इस सरफेस को जो क्लोज किया है वो स्फेरिकल किया है, और इस एरिया एलिमेंट में इलेक्ट्रिक फील्ड आउटवर्ड होगा और एरिया एलिमेंट भी आउटवर्ड होगा। दोनों के बीच एंगल कितना है? हर जगह यही होगा, नहीं होगा? हर जगह इलेक्ट्रिक फील्ड आउटवर्ड होगा, एरिया आउटवर्ड होगा, नहीं होगा?
तो हम एक छोटी जगह निकाल लें और बाद में उसको इंटीग्रेट कर दें, टोटल निकल आएगा। तो पहले तो आप डायग्राम के बारे में लिखेंगे कि suppose Q is a charge placed at the centre, placed at the point O and, uh, we draw a Gaussian surface, that is spherical surface. ये आप ड्रा कर रहे हैं, हम इसको ऐसे ऐसे इंक्लोज कर सकते थे, देखिए ध्यान से, मतलब उटपटांग टाइप का भी सरफेस हो सकता था, तो उसमें कंफ्यूज मत होइएगा अगर किसी बुक में बना हो। तो the electric flux passing through small area element, the small area element, इस छोटे एरिया एलिमेंट से जो फ्लक्स पास हो रहा है उसको निकाल लेते हैं। डी फाई ई, क्या फॉर्मूला बताया हमने, E डॉट डी ए। ई और डी ए के बीच एंगल कितना है, तो इसको E D A cos zero कर सकते हैं। ये एप्सिलॉन not नहीं है, कंफ्यूज मत होना, यानी ये ई डी ए हो गया और ये आर डिस्टेंस पर है, ध्यान रखिएगा। और अगर हम electric flux through the whole entire surface निकाल लें तो इसको इंटीग्रेट कर दिया जाए, the electric flux through the entire, the entire surface, entire Gaussian surface को जीएस लिखे दे रहे हैं हम, जहां पर गॉसियन सरफेस होगा जीएस लिख देंगे, ये जनरल स्टडी नहीं है। तो उसको कहेंगे फाई ई, जिसको close integral E dot D S करेंगे, ई डॉट डी ए करेंगे, is equal to close integral E D A. इसको नोट करिए, इसको रब करेंगे थोड़ा सा। पावनी जी समझ में आ रही बात? थोड़ा ध्यान से आप वहां बैठ के देखिएगा कि हाँ हम अगर ऐसा कर रहे हैं तो एक्चुअली ऐसा हो रहा नहीं हो रहा। अब करंट ना छू लेना कहीं तार जाके बोले हो रहा नहीं हो रहा, तो दिक्कत हो जाएगी। इस डायग्राम को रब कर दें। अच्छा डायग्राम बना दीजिए, इधर नोट कर लिया ना। अब जरा यहां पे आइए, तो phi E is equal to क्या हो गया, ई तो बाहर निकल आया, क्लोज इंटीग्रल डी ए, इसका पूरा सरफेस एरिया कितना है, फोर पाई आर स्क्वायर है ना। ई क्या है? इलेक्ट्रिक फील्ड। किसकी वजह से? क्यू की वजह से। कहां पे? आर डिस्टेंस पर। तो इलेक्ट्रिक फील्ड को one upon four pi epsilon naught into Q upon R square ले सकते हैं और into four pi R square हो गया। अब जरा इसको कैलकुलेट करिए, डिनोमिनेटर का फोर पाई आर स्क्वायर कट जाएगा <clears throat> तो ये आ गया क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट, यानी electric Flux जिसका कि फार्मूला ई डॉट डी ए था, that is Q by epsilon naught. This is the proof of Gaussian theorem. अब जरा देखिए, आपने इतना Gauss Theorem प्रूफ कर दी, आपको कितने नंबर मिलेंगे? हम आधे नंबर काट लेंगे। बोले अरे आप ही ने प्रूफ कराया, काट लेंगे, एक चीज कोई बात थोड़ी रखे। देखिए गॉस साहब ने एक बात और कही थी कि अगर यही चार्ज उस सरफेस के बाहर रखा होता तो electric flux passing through the surface will be zero. तो एक नोट करके लिख ली-, लिख दीजिए, इसमें नोट लिखिए, if the charge is placed outside the Gaussian surface, if charge is placed outside the Gaussian surface, then electric flux will be zero. Then the total electric flux if Q is placed outside the Gaussian surface, Gaussian surface, then total flux, total electric flux passing through the surface will be zero. Passing through the surface will be zero. या enclosed by the surface लिखिए, passing ना लिखो, enclosed by the surface, enclosed by the surface is equal to zero. अब इसको फिजिक्स की भाषा में समझ लीजिए और मैथ की भाषा में समझ लीजिए। देखो ध्यान से, ये है हमारा चार्ज जो किसी सरफेस के बाहर रखा है। सरफेस रेगुलर इरेगुलर कोई बना दीजिए, हम फिलहाल सरफेस स्फीयर ही बनाए दे रहे हैं। ये गॉसियन सरफेस है, तो इस प्रकार से इलेक्ट्रिक फील्ड गुजरेगा। फिजिक्स कहती है कि अगर किसी सरफेस के अंदर फील्ड गया और बाहर निकल गया तो अंदर कितना बचा। <clears throat> फिजिक्स कहती है कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर गया और इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर निकल गया तो अंदर फील्ड कितना है? जीरो। ये फिजिक्स कहती है। लेकिन हम जब बैठ के सोचते हैं कि यार अंदर से तो गया ये और लगातार फील्ड पास हो रहा है, तो दिखेगा तो अंदर नहीं दिखेगा।
मतलब अगर हम प्रैक्टिकली समझें कि इलेक्ट्रिक फील्ड किसी सरफेस के अगर एंट्री करता है और बाहर निकल जाता है तो इलेक्ट्रिक फील्ड उसके अंदर <clears throat> zero माना जाता है। चलिए ये समझ में तो आ गया, लेकिन प्रैक्टिकली अगर हम देखते हैं तो हम कहते हैं इलेक्ट्रिक लाइंस अंदर गई, यानी अंदर हैं फिर निकली, तो अंदर जीरो तो नहीं है। अगर मैं यहां बीच में हाथ लगा दूं जीरो निकलेगा, ऐसा कुछ लगता है कि अगर हाथ लगा दें तो करंट लग जाएगा। तो प्रैक्टिकली हम सोचते हैं तो हमको लगता है कि ये कुछ गड़बड़ है, ऐसा लगता है ना? नहीं, नहीं लगता है। नहीं, मैं कुछ समझा रहा हूं, मैं भी इसको मैथ, अब मैं मैथमेटिकली इसको प्रूव करता हूं। फिजिक्स की भाषा में यह है कि अगर गोली हमारे लगी, हमारे क्या है किसी और के लगी और लग के बाहर निकल गई तो अंदर गोली नहीं है। वो अलग की बात, हमारे मतलब जिसके लगी उसके चिथड़े उड़ गए। जरा समझिएगा अगर मैथमेटिकली हम इसको प्रूफ करते हैं। आपको करना कुछ नहीं है, प्रूफ हो गया जीरो कर देना, प्रूफ नहीं करना, मैं केवल समझा रहा हूं। देखो ध्यान से जरा इस सरफेस को देखो। अगर इस सरफेस में हम इसको इस प्रकार से इलेक्ट्रिक लाइंस गुजारते हैं, ये गुजर रही हैं। जरा इस सरफेस को देखो, ये इलेक्ट्रिक लाइंस हैं, ये एरिया एलिमेंट है, मान लिया ये डी, डी ए वन है, ये इनके बीच एंगल है थीटा वन। तो अगर इस पॉइंट पे आपको electric Flux निकालना हो, मान लेते हैं डी फाइव वन है, तो ये E dot D A one आएगा। आपको दिख रहा होगा कि ये जो एंगल है वो ऑब्ट्यूज है कि एक्यूट है, <clears throat> क्योंकि एरिया नॉर्मली आउटवर्ड हमने लिया है और इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर एंट्री कर रहा है, तो ये जो थीटा है वो एक्यूट है या ऑब्ट्यूज है, यानी कि ये वैल्यू जब निकालेंगे तो कुछ निगेटिव वैल्यू आएगी नहीं आएगी। अच्छा जरा यहां पे आओ, यहां पे जो भी हमने लिया है ये एरिया इसका डी ए टू है और ये थीटा टू है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है। तो अगर ई, तो यहां पर जो फ्लक्स निकालेंगे डी फाई टू, तो E dot D A two, यानी ये आपका पॉजिटिव आएगा निगेटिव आएगा। <clears throat> यानी अगर मैं इस गॉसियन सरफेस का आधा टुकड़ा कर दूं तो आधे पार्ट में एरिया एलिमेंट इधर आउटवर्ड होगा, आधे पार्ट में एरिया एलिमेंट उधर आउटवर्ड होगा, आधे पार्ट में एंगल ऑब्ट्यूज होगा, आधे पार्ट में एंगल एक्यूट होगा, आधे पार्ट में फ्लक्स निगेटिव होगा, आधे पार्ट में फ्लक्स पॉजिटिव होगा। टोटल फ्लक्स जीरो मैथमेटिकली आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो ये मैथमेटिकल है कि electric flux through any Gaussian surface when charge is placed outside the surface is zero. ठीक है, ये थीटा ऑब्ट्यूज है, भाई ऑब्ट्यूज ही आएगा तो कॉज ऑब्ट्यूज निगेटिव होता है ना, कॉज 90 से ऊपर जब बढ़ेंगे तो ऑब्ट्यूज आएगा ना। वो केवल मैथमेटिकली समझाने के लिए, आपको एग्जैक्ट वैल्यू नहीं निकालनी है, ये दिखाने के लिए कि आधे पार्ट में निगेटिव फ्लक्स होगा, यानी आधे में एंट्री कर रहा है, आधे से बाहर निकल रहा है, तो टोटल फ्लक्स जीरो होगा। ये मैथमेटिकल हमने समझाया। फिजिक्स की भाषा में कि अगर कहीं फील्ड गया और बाहर निकल गया तो उसके अंदर फील्ड जीरो होता है। जैसे कोई कार के अंदर अपने बैठा हुआ है और एकदम से बिजली गिर जाए तो कार के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होगा, उसके अंदर वो सेफ है। शर्त एक, कार को न छुए कहीं। हाँ, तो बोले बैठेंगे कहाँ, तो स्टूल डाल के बैठो लकड़ी का, तो सभी लोग कार में अपने अपने स्टूल रख लेंगे, क्या दिक्कत है, गद्दी हटा के लोग स्टूल बैठेंगे, काहे के लिए गद्दी लगाएंगे। उसके दो फायदे, कहीं बिजली गिरी तो, तो फिलहाल उसके अंदर फील्ड जीरो होगा। ठीक है, समझ में आ गया, ये गॉसियन थ्योरम है।